Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में देखेंगे गणित के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। पूरा वीडियो देखिएगा दोस्तों, सब कुछ समझ में आ जाएगा। और ये सभी प्रश्न आपको GROUP - D के एग्जाम में, G.D के एग्जाम में बहुत मदद करने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक चिड़ियाघर में कुछ बंदर तथा कुछ तोते हैं। यदि कुल पैरों की संख्या बावन है और सिरों की संख्या बीस हो तो उस चिड़ियाघर में कितने बंदर तथा तोते हैं? देखिए, ये जो प्रश्न होता है इसमें क्या होता है मैं आपको बता दूं। इसमें एक चार पैर वाला जानवर दिया जाएगा, एक दो पैर वाला जानवर। तो आपके पास बंदर दिया गया है, बंदर क्या है दोस्तों, चार पैर वाला जानवर, और तोते दिया गया है, तोते है दो पैर वाला जानवर। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब यहां पर आपको दोनों की संख्या निकालनी है, कितने बंदर और तोते हैं दोनों की बतानी है। ठीक है, चलिए हम सबसे पहले बंदर की निकाल लेते हैं। मैं सबसे पहले क्या करूंगा, बंदर की निकालूंगा। बंदर के कितने पैर होते हैं, चार पैर होते हैं, मतलब चार पैर वाला जानवर की सबसे पहले मैं निकाल लूंगा। तो निकालेंगे कैसे, आपके पास जो सिरों की संख्या है उसको लेना है। सिरों की संख्या जो भी दी जाएगी, बीस दी गई है, आपने बीस ले लिया, बीस ले लिया। हम चार पैर वाले की संख्या निकाल लें तो चार से गुना नहीं करना, इसके जो अपोजिट दे रखा है दो पैर वाला, दो से गुना करना है। ठीक है, तो बीस का गुना दो से कर दूंगा मैं, कितना हो जाएगा, चालीस, चालीस हो गया। और जो पैरों की संख्या है उससे और इसका अंतर कर दो जो मल्टीप्लाई करने के बाद आया है। पैरों की संख्या और सिरों की संख्या, देखिए बीस सिर है हमारे पास, सिरों की संख्या कितनी है, बीस। बीस का गुना मैंने दो से कर दिया। मैं चार पैर वाले की संख्या निकालूंगा तो दो से गुना करूंगा, और दो पैर वाले की संख्या निकालूंगा तो चार से गुना करूंगा। याद रखना, अपोजिट से गुना करते हैं। बीस सिर हैं, दो से गुना किया चालीस सिर हो गए। अब सिरों की संख्या और पैरों की संख्या का अंतर कर देंगे, बावन में से चालीस को घटा देंगे, बारह बचेगा। जो बचेगा उसको दो से डिवाइड कर देंगे, आपके पास आ जाएगा छह। तो बंदर कितने हैं, बंदर हैं आपके पास छह, बंदर छह हैं। क्लियर। अब देखिए, मैं अगर तोते की संख्या निकालता, एक ही प्रश्न में सारा कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। तोते की संख्या निकालता तो तोते के दो पैर होते हैं, तो हमेशा क्या करना है, सिरों की संख्या लेना है। सिरों की संख्या बीस है। अब मैं तोते की संख्या निकालूंगा, तोते के पैर दो होते हैं तो दो से गुना नहीं करना, इसके अपोजिट जो चार पैर वाला है उससे गुना करेंगे। अगर चार पैर वाले की संख्या निकालेंगे तो दो से गुना, दो पैर वाले की निकालेंगे तो चार से गुना। ठीक है, बीस का गुना चार से कर दूंगा, अस्सी हो जाएगा। उसके बाद में क्या करना है, जो पैरों की संख्या है उसका और इसका अंतर कर दो। अस्सी का और बावन का अंतर कर दूंगा, अट्ठाईस आएगा। जो अंतर आएगा उसको दो से डिवाइड कर दूंगा, चौदह आ गया। तो हमारे पास चौदह तोते हैं।
ठीक है, चौदह तोते, छह और चौदह, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा, छह और चौदह। छह बंदर हैं। देखिए अब यहां पर दो ऑप्शन ऐसे हैं जिसमें चौदह छह, छह और चौदह है, कौन सा सही होगा? दोनों में छह और चौदह, छह और चौदह, सही कौन सा होगा? पहले कहा गया है बंदर, बाद में कहा गया है तोते, तो पहले बंदर की संख्या लेंगे छह, बाद में तोते की संख्या लेंगे चौदह, तो पहले छह आएगा बाद में चौदह, पहले छह बाद में चौदह, बी ऑप्शन होगा सही जवाब। अब इसको निकालने की जरूरत नहीं थी, क्यों जरूरत नहीं थी? क्योंकि हमें पता चल गया बंदर छह हैं। जब सिरों की संख्या बीस है और बीस में से मैं बंदर के सिर छह माइनस कर दूंगा तो चौदह बचेगा और चौदह सिर किसके हो जाएंगे? ये तोते के हो जाएंगे। तो यहां पर हमें कैलकुलेट करने की इतनी जरूरत नहीं थी, लेकिन हमने आपको पूरा कंसेप्ट यहां पर क्लियर कर दिया। आज के बाद इन प्रश्नों में आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कबीले में कुछ बकरियां तथा कुछ मुर्गे हैं, यदि कुल पैरों की संख्या 80 हो और सिरों की संख्या 25 हो तो ज्ञात कीजिए कि कबीले में कितनी बकरियां तथा मुर्गे हैं। भाई बकरियों के पैर कितने होते हैं? दो, बकरियों के चार, सॉरी चार, चार, और मुर्गे के पैर होते हैं दो। तो सबसे पहले कहा गया है बकरी, बाद में मुर्गे, तो पहले बकरियों की संख्या निकाल लो, पहले निकाल लो बकरियां, ठीक है। बकरियां का मतलब है चार पैर वाले का निकालेंगे, तो हमेशा क्या कहा, कहा मैंने, सिरों की संख्या ले लो, सिरों की संख्या 25 है, चार पैर वाला निकालने हैं तो इसके अपोजिट दो से गुना करेंगे, तो 25 का गुना दो से कर दूंगा मैं, 50 हो जाएगा। और पैरों की संख्या से अंतर, पैरों की संख्या से अंतर, 80 में से 50 जाएगा 30, जो अंतर आया है उसमें दो से डिवाइड कर दो, 15 निकल के आ जाएगा कितना, 15। तो बकरियां कितनी हैं? बकरियां हैं आपकी 15। बकरियां कितनी हैं भाई? 15 हैं। अब देखिए टोटल सिरों की संख्या आपकी 25 है, कितनी है भाई? 25 है टोटल सिरों की संख्या। 25 में से बकरियों के सिर 15 हैं, तो 25 सिरों में से मैं 15 सिर माइनस कर दूंगा, 10 सिर बचेंगे, तो 10 सिर ये किसके होंगे भाई? मुर्गे के होंगे कि नहीं मुर्गे के होंगे? 15 बकरियां, मुर्गे 10। आपसे पूछा बकरियां तथा मुर्गे, तो बकरियों के 15, मुर्गे के 10, तो 15 और 10 ये आपका सही जवाब हो जाएगा। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो ये कहे कि मेरी समझ में नहीं आया। इतने आसानी से पढ़ाने के बाद भी कोई बच्चा अगर ऐसा हो जिसकी समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक थैले में 50 पैसे तथा 25 पैसे के 200 सिक्के हैं। यदि थैले में कुल 90 रुपए हों तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। भाई थैले में 50 पैसे के कितने सिक्के हैं? 200। सॉल्व करना है प्रश्न को। और 25 पैसे के भी कितने सिक्के हैं भाई? 200।
भाई 50 पैसे और 25 पैसे के 200 सिक्के हैं, तो आपने क्या किया, 50 पैसे के भी 200 सिक्के ले लिए और 25 पैसे के भी 200 सिक्के ले लिए। क्यों ले लिए, यहां पर मैं आपको बता दूं, 50 पैसे के 200 सिक्के ले लिए, 100 से डिवाइड कर दो। 25 पैसे के 200 सिक्के ले लिए, 100 से डिवाइड कर दो। ठीक है, क्लियर। दो जीरो से सीधा सीधा दो जीरो कटेगा, दो जीरो से सीधा सीधा दो जीरो कटेगा। 50 का गुना 2 से कर देंगे कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। ठीक है, 25 का गुना 2 से कर देंगे 50 आ जाएगा। ठीक है, 50 पैसे के 100, 25 पैसे के 50। ठीक है, और टोटल रुपए कितने हमारे पास, 90 हैं। टोटल रुपए 90 हैं। एलिगेशन मेथड लगाएंगे आप, क्या लगाएंगे, एलिगेशन मेथड। 50 और 90 का अंतर 40, 100 और 90 का अंतर 10, कटाएंगे, 10 से कटेगा 4 बार में, 10 से कटेगा एक बार में, 4 अनुपात एक आ गया। कितना आ गया भैया, 4 अनुपात एक। चलिए इधर लिख लेते हैं, हमारे पास टोटल 200 सिक्के हैं, जिसमें से 50 पैसे के हैं और 25 पैसे के हैं। 50 पैसे का रेशियो 4 निकल के आया, 25 पैसे का रेशियो 1 निकल के आया है। ठीक है, यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है, अब मैं यहां पर करूंगा क्या, मैं यहां पर रेशियो का योग कर लूं। क्यों कर लूं रेशियो का योग, क्योंकि मेरे पास 50 पैसे और 25 पैसे के सिक्कों का योग है 200। ठीक है, सिक्के का योग है 200, तो यहां पर सिक्के का योग 200 है, तो इनके अनुपात का भी योग कर लूं मैं। सिक्के के अनुपात का योग योग कर लूंगा, 5 हो जाएगा। तो यहां पर योग मेरा कितना भाई, 200 है। इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर दूंगा, कितनी बार में जाएगा भाई, 40 बार में जाएगा। कितनी बार में जाएगा, 40 बार में जाएगा। यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी को भी कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो 40 का गुना 4 से कर दो, 40 का गुना 4 से कर देंगे कितना हो जाएगा 160, और 40 का गुना 1 से कर देंगे कितना हो जाएगा 40, और 160 और 40 को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा टोटल। तो 50 पैसे के 160 हैं और 25 पैसे के 40 हैं। तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या पता करनी थी, हमने कर ली भाई। 50 पैसे के 160 सिक्के हैं और 25 पैसे के 40 सिक्के हैं। ये आपका सही जवाब हो जाएगा 160 और 40। ये आपके प्रश्न का सही जवाब है। बात क्लियर है सभी को? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक पर्स में 50 रुपए तथा 20 रुपए के 25 नोट हैं। यदि पर्स में कुल 680 रुपए हों तो प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या अलग अलग ज्ञात करो। देखिए 50 पैसे के भी मैं 25 नोट लूंगा, ठीक है, 50 पैसे के भी मैं कितने लूंगा, 25 नोट, और यहां पर फिर 20 रुपए के भी कितने लूंगा मैं, 25 नोट। और पिछले प्रश्न में क्या किया था, 100 से डिवाइड किया था। क्यों किया था मैं अभी बता देता हूं, क्योंकि पिछले प्रश्न में क्या था, सिक्के दिया गया था यहां पर, और यहां पर 90 रुपए दिया गया था। यहां पैसे, यहां पर रुपए, अलग अलग यूनिट था, इसलिए 100 से डिवाइड किया था।
पैसे को रुपए में बनाने के लिए 100 से डिवाइड किया था, लेकिन यहां पर भी रुपए है, यहां पर भी रुपए है, तो यूनिट यहां पर सेम है, तो इसलिए यहां पर 100 से हमें डिवाइड नहीं करना होगा। समझ में आ गई बात। अब 50 का गुना 25 से कर दो 1250, ठीक है, 20 का गुना 25 से कर दो 500, और यहां पर कितना रुपए 680 लगा दो एलिगेशन मेथड। एलिगेशन मेथड लगाऊंगा, एक 680 और 500 का अंतर 180, 1250 और 600 का अंतर 570, ठीक है, ये अंतर आ गया। अब देखिए यहां पर मैं कटा दूंगा, 30 से कटेगा दोस्तों, ये 30 से कटेगा 6 बार में और ये 30 से कटेगा 19 बार में, तो 6 रेशियो 19 ये आ गया इनका, ठीक है, ये आ गया। ये 50 रुपए के नोट कितने हैं, 6 हैं, और पचास बीस रुपए के नोट 19 हैं। तो आप यहां पर सॉल्व करेंगे भाई, देखिए 50 रुपए के कितने नोट हैं, 6, तो 50 रुपए के 6 नोट का मतलब 300 रुपए हो गए, ठीक है। और 20 रुपए के कितने नोट हैं, 19, 19 दुने का 38 और एक जीरो कितने रुपए हो गए भाई, 380। और दोनों को अगर आप जोड़ देंगे, मिला देंगे तो 300 380 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 680। और हमें दिया कितना गया था, 680 ही तो दिया गया था। तो हमसे कहा गया प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या अलग अलग ज्ञात करें, तो 50 रुपए के तो 6 नोट हैं और 20 रुपए के 19 नोट हैं। ये आपके प्रश्न का सही जवाब है, हमने अलग अलग पता लगा लिया। क्लियर होगी बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक दूधिया दूध में पानी किस अनुपात में मिलाए कि मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने पर उसे 25% का लाभ हो जाए। भाई ये हो गया आपका दूध, ये हो गया आपका पानी, ठीक है, नहीं पता किस अनुपात में मिलाना है। हमारे पास जो दूध है वो पूरा 100% है, पानी हमारे पास मान लीजिए एक्स परसेंट है, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको समझा देता हूं, जैसे कि ये मेरा सीपी हो गया और ये मेरा हो गया एसपी, ठीक है, ये मेरा सीपी हो गया और ये एसपी हो गया। यहां दूध है, यहां पानी है। दूध मेरा 100% है, उसमें मैं पानी कितने परसेंट मिलाऊं कि मुझे 25% का लाभ हो जाए, ठीक है। भाई 25% का लाभ कब होगा, जब मैं 25% पानी मिलाऊंगा। इस 100% में मैं 25% का पानी मिलाऊंगा तभी तो मुझे 25% का लाभ होगा, होगा कि नहीं होगा। तो 100 से कटा दूंगा, 25 से कटा दूंगा 4 बार में, 25 से कटा दूंगा एक बार में, तो ये हो जाएगा चार रेशियो एक, चार रेशियो एक, ठीक है, ये चार रेशियो के हो गया। मतलब मैं इसमें क्या करूं कि 4 लीटर दूध में 1 लीटर पानी मिला दूंगा तो मुझे 25% का लाभ हो जाएगा, इसका मतलब ये है, ठीक है। अब 40% में मतलब 4 लीटर दूध में 1 लीटर पानी मिला दूंगा तो मुझे 25% का फायदा हो जाएगा, इसका मतलब ये हो गया। अब यहां पर समझ लीजिए, जैसे कि मेरा कॉस्ट प्राइस चालीस रुपया है। मान लीजिए मैं चालीस रुपए लीटर का दूध खरीद रहा हूं और चालीस रुपए लीटर ही बेच रहा हूं, तो मुझे फायदा क्या होगा? मतलब मेरे पास सौ परसेंट पूरा दूध था, मैं पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचूंगा तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, तो सौ से एक सौ पच्चीस होगा तो मुझे पच्चीस का सीधा सीधा फायदा हो रहा है। भाई पच्चीस का मुझे सीधा सीधा फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? बिल्कुल हो रहा है। तो आपसे पूछ रहा था कि उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हो जाए तो क्रय मूल्य पर बेचने पर उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हो जाए तो दूध में पानी किस अनुपात में मिलाए? भाई चार अनुपात एक में मिलाए। ये इसका आंसर हो गया। किस अनुपात में मिलाए? चार अनुपात एक में। ये इस प्रश्न का सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, जीतने वाले उम्मीदवार को पैंसठ परसेंट मत प्राप्त हुए और वह नौ सौ मतों से विजय हुआ। ज्ञात कीजिए मतदाता सूची में कितने मतदाता के नाम दर्ज थे, मतलब टोटल मतदाता कितने थे ये पूछ रहा है। भाई जो भी टोटल मतदाता होंगे वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होंगे, सौ परसेंट होंगे, चाहे कितने भी हों। और उसमें क्या है, दो उम्मीदवार हैं, ये पहला उम्मीदवार हो गया और ये दूसरा उम्मीदवार हो गया। ठीक है, यहां पर कहा गया उसने कि जीतने वाले उम्मीदवार को पैंसठ परसेंट मत मिले। जीतने वाला, मान लीजिए पहले वाला जीता है और इसे कितने मिल गए, पैंसठ परसेंट, तो सौ परसेंट में से एक को पैंसठ परसेंट मिले तो दूसरे को पैंतीस परसेंट मिले होंगे। ठीक है, तो पैंतीस से पैंसठ कितना अधिक है, आप बोलेंगे तीस अधिक है, तो तीस परसेंट अधिक मिले हैं जीतने वाले को, तीस परसेंट अधिक। और यहां पर कितने अधिक मिले हैं, नौ सौ से विजय हुआ है तो इसका मतलब नौ सौ उसे अधिक मिले हैं। तो तीस बराबर नौ सौ के, तो एक बराबर कितने के, एक बराबर तीस के, एक बराबर तीस के मान निकालना है सौ परसेंट का, सौ परसेंट का मान कितना हो जाएगा भाई, जब एक बराबर तीस के तो सौ बराबर तीन हजार के। ये आपका सही आंसर हो जाएगा। तो कितने मतदाता के नाम दर्ज थे, तीन हजार के नाम दर्ज थे। ये आपके प्रश्न का सही जवाब हो गया। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे समझ में आ गया होगा। हमेशा की तरह लाइक, कमेंट और शेयर करते रहें वीडियो को। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।